आचारो प्रथमो धर्म, आचार्य ही पहला धर्म है। आचार्य हीनम न पुनंति वेद, शास्त्र कहते हैं जो आचारहीन प्राणी है उसे तो वेद भी पवित्र नहीं कर सकता। तो अपने आचार को संभाल के रखो। और आचार में आचार विचार पहले किसने सिखाया? तो शास्त्र कहते हैं पिता ने बाद में सिखाया है। पहले आचार विचार व्यवहार परंपरा का बोध ये सब मां ने दिया है। तो कोई पूछे प्रथम आचार्य कौन है? तो प्रथम आचार्य मां ही है, प्रथमाचार्य है वो। क्योंकि शौचाचार, शिष्टाचार, लोकाचार, कुलाचार, सभ्याचार का बोध कराती है। शौचाचार का ज्ञान किसने कराया? हेयता मलिनता का ज्ञान किसने कराया? मलमूत्र का ज्ञान किसने कराया? आहार अन्न औषधि का बोध किसने दिया? करवट लेनी किसने सिखाई? उंगली पकड़कर चलना किसने सिखाया? और पैपान किसने पहले कराया? आहार पहले किसने दिया? कौन है जो पहले आहार दे रही है, उदर की क्षुधा की शांति कर रही है? वो मां ही तो है। इसलिए प्रथम आचार्य मां है। त्वम स्त्री। तो देव गणनाएं अगर करने कभी चलें, क्या वो देवताओं को गिन लें, तो पहला देव मां है। आचार्यों की गणना करने चलो तो पहले मां है, फिर पिता है। शौचाचार, शिष्टाचार, लोकाचार, कुलाचार, सभ्याचार, प्रकृति बोध, रंग बोध, संबंध बोध। मैं तनिक संकोच में एक बात कहूं, पितृबोध, ये शास्त्र कहता है। पितृबोध करते तेरे बाप का परिचय किसने दिया? मां ने। ये तेरा पिता है, ये किसने परिचय कराया? मां ने। पुंसत्व की स्थापना करने के बाद तो महाशय पृथक हो गए। हां, ये सच है कि माता पिता के संयोग से ही संतान की उत्पत्ति हुई है, और मां अकेली नहीं है उसमें, अकेक एकाकी उद्यम नहीं है मां का, वे पिता के भी उद्यम साथ हैं, संयुक्त उद्यम है, वो सामूहिक उद्यम है, एकाकी वहां मां नहीं है। लेकिन पिता तो अपनी पुंसत्व की स्थापना करके पृथक हो गया नौ दस मास तक। उस पुंसत्व को आकार किसने दिया? मां ने। किसकी संवेदनाओं के साथ है, किसकी भावनाओं के साथ है, किसके आहार और अंतड़ियों से निचोड़कर रक्त मांस मेद रुधिर बन रहा है, आपके भीतर प्राण और पवन कौन पैदा कर रहा है? उसकी सांस से ही तो आप सांस ले रहे हैं। तो वो जो नौ दस मास की संवेदनाएं हैं, संबंधों का ज्ञान किसने कराया? तो ऐसा कहते हैं पितृबोध, संबंध बोध, अन्न आहार का बोध। तो बोध जिससे होता है वो आचार्य मां।
इसलिए प्रथमाचार्य है मां, देवगणनाओं में उसे आचार्य कहा गया।
अच्छा बोलिए, अच्छा देखिए, अच्छा सोचिए। तो जो अच्छा सोचने के लिए बार बार उपदेश दिए गए कि आपकी सोच सकारात्मक हो, चिंतन विधेयक हो, चरित्र उन्नत हो, भाषा में माधुर्य हो, दृष्टि में पावित्र हो, अथवा आप में आपकी जो रचना धर्मिता है, आपकी जो निर्मिति है, वह अन्य को लाभान्वित करे। तो आपका जो बोलना है, आपका देखना है, आपका सोचना है, वह मांगल्य तभी होगा जब आप अच्छा सुने।